Audio Jungle.
हेलो प्यारे बच्चों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो? बढ़िया और मस्त। क्या हाल चाल? काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं और काफ़ी समय बाद मिल रहे हैं, तो भूले तो नहीं ना मेरे को? P J Sir को याद है ना सब लोगों को? चलो, तो सबका बहुत बहुत वेलकम काफ़ी दिनों के बाद। सबसे पहले कुछ कुछ स्टूडेंट जो कंटिन्यू क्लास में चल रहे थे और क्वेश्चंस कर रहे थे, उनका सबसे पहले वेलकम। सबसे पहले हमारे कमला बहन का और हमारे एमी बहन और हमारे बहुत सारे स्टूडेंट हैं, उनका भी सभी का वेलकम। देखिए, लाइफ में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ इंसान जो है वो रुक जाता है, लेकिन जैसे आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आती है वैसे हमारी लाइफ में भी आती रहती है। इस बार कुछ दूसरे टाइप की प्रॉब्लम थी तो वो सॉल्व हो गई है। और आज सबसे बड़ी बात है कि जब मैं क्लास लेने आया, पिछले दो घंटे से मैंने दो बार क्लास रिकॉर्ड की, इलेक्ट्रिसिटी बीच में चली गई। अब मैं थर्ड बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप बच्चों के लिए क्लास को, ताकि ये क्लास आप तक पहुंचा पाऊँ। तो ये क्लास आज छोटी सी क्लास है जिसमें हम आपके मन में जो डाउट थे उनके जवाब दे सके, पहली चीज़ तो ये। और हमारा जो सेशन चल रहा था वो कंटिन्यू आज से वापस स्टार्ट करेंगे। मैं थोड़ा बिजी हो गया था, मेरे मेरे भी स्कूल ओपन हो गए थे, उसी के कारण थोड़ा सा वहाँ पे टाइम था और कुछ पर्सनल लाइफ की भी प्रॉब्लम थी। तो अब जो है हम लोग वापस से स्टार्ट कर रहे हैं जहाँ से हम लोगों ने ख़त्म किया था। उससे पहले एक हमारी बहन है सीमा जी, उनका एक डाउट था, या और भी बच्चे हैं जिनका डाउट था कि सर भावेश सर और सवाई सर की क्लास कब तक आ जाएगी। देखिए, हम लोग इसी पे काम कर रहे हैं, थोड़ा टाइम और दे दीजिए, थोड़े दिनों बाद क्लास जो है वो डेफिनेटली आ जाएगी। और ये बात है कि आएगी ज़रूर, और इस बार वो लोग बहुत बड़े सरप्राइज के साथ और अनाउंसमेंट के साथ आने वाले हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो घबराइए नहीं, पेशेंस बहुत ज़रूरी है लाइफ में। <clears throat> पता है हमारे माता-पिता जो होते हैं वो कितना पेशेंस रखते हैं। हमारे माता-पिता हमसे बहुत सारी उम्मीदें रखते हैं और जब उनकी उम्मीदें पूरी नहीं होती है ना, तो भी वो पेशेंस रखते हैं कि हमारा बेटा एक दिन कभी ना कभी जो है वो सक्सेस होगा। तो हमें भी हमेशा कोशिश ट्राई करता रहना चाहिए कि जहां भी हमारे लाइफ में प्रॉब्लम आए वहां से बाहर निकलने की हमेशा ट्राई करो। मैं तो एक ही बात कहता हूं कि सुबह उठ के भगवान से यही कहो कि हे भगवान, मेरे को लाइफ में और प्रॉब्लम दे जिससे मैं सॉल्व कर सकूं, और जितनी मैं मेरे जीवन की कठिनाइयों को सॉल्व करूंगा उतना ही मैं स्ट्रांग बनूंगा। मैं हमेशा भगवान से यही कहता हूँ, भगवान मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम दे, और भगवान मुझे यकीन मानो बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम दे जाता है। कभी-कभी उसका सॉल्यूशन करने में मुझे टाइम लग जाता है। तो नाउ सेटअप इज रेडी। अब जो है आपका सेटअप बिल्कुल सही तरीके से रेडी है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग कौन सा चैप्टर पढ़ रहे थे, याद है ना कि भूल गए?
ओ हो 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 बच्चों भूल गए सर, रिवाइज करवा दीजिए। चलो देखिए, हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था <clears throat> इलेक्ट्रोस्टेट का, जो पढ़ रहे थे चार्ज की रेस्ट कंडीशन के बारे में, और वहां पे हमने चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़ी। सबसे पहले क्या पढ़ी मेरे बच्चों? चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़ी, और चार्ज की प्रॉपर्टी के बाद कुलाम्स लॉ पढ़ा। कुलाम्स लॉ के बाद हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल फील्ड पढ़ा। इलेक्ट्रिकल फील्ड के बाद इलेक्ट्रिकल फील्ड के बाद हम लोग Gauss's Law पे आए, और Gauss's Law को अप्रोक्सीमेटली खत्म कर चुके थे। कुछ क्वेश्चंस करवाने थे और कुछ चीजें रह गई थी, और डेरिवेशन जो है वो मैं नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा। आज छोटी क्लास इसलिए ली है कि आपको पता चल सके कि क्लासें जो है वो वापस कंटिन्यू स्टार्ट हो चुकी है। अब गाउसेस का थोड़ा सा पोर्शन बचा है और थोड़ी चीजें बची है, उसके बाद चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। होमवर्क डिस्कशन आज से स्टार्ट हो जाएगा, आज बोले तो एक दो दिन में क्लासों में आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो थ्योरी की क्लास तो कंटिन्यू आएगी और साथ में आपकी जो है वो होमवर्क डिस्कशन की क्लास भी आएगी। हो सकता है कि वो मैं पेन टैब मोड से जो है वो रिकॉर्ड कर दूं, पर तुम्हारी आदत पड़ी हुई है डिजिटल बोर्ड पे, तो मैक्सिमम ट्राई करूंगा कि वो क्लास डिजिटल बोर्ड पे ही आए। तो मस्त होंगे और खुश होंगे, बढ़िया रहिए, अच्छे रहिए, खाते पीते रहिए। देखो सबकी क्लास है जो है वो स्कूलों में स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। तो हो सकता है आपको टाइम कम मिले क्लास को देखने के लिए, लेकिन एक बार आप ट्राई जरूर करिएगा कि आप क्लास को देख पाए। और एक चीज मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको क्लास अच्छी लगे तो ही देखें, क्योंकि ये हमारी भी टर्म्स एंड कंडीशंस। आपको अच्छा लगता है आप डेफिनेटली देखिए, आपको अच्छा नहीं लगता है कोई बात नहीं, आपका प्यार हमारे लिए बहुत मायने रखता है। क्यों? क्योंकि हम हर दिन कुछ न कुछ जो है वो अच्छा करने की ट्राई करते हैं। आई बात समझ में मेरे बच्चों? चलो इस कहानी को स्टार्ट करते हैं। लास्ट जो है हम लोगों ने गाउस पढ़ा था, और गाउस में मैंने प्यारे बच्चों बताया था, आप लोगों को अच्छे से पता हो कि सर ने Gauss Law में क्या बताया था। गाउस में मैंने बोला था कि जो नेट फ्लक्स होता है प्यारे बच्चों, वो जो है वो net charge upon epsilon naught के बराबर होता है, और ये हमारा जो नेट चार्ज होता है वो इंटरनल होता है सॉलिड के अंदर, यानी जो हम लोग सिमेट्रिकल एलिमेंट यूज कर रहे हैं उस सिमेट्रिकल एलिमेंट के अंदर कितना चार्ज प्रेजेंट है उसका सम होता है यहाँ पे, algebraic sum of all the charge present in the any solid symmetry.
और आप लोगों को पता है कि जो नेट फ्लक्स होता है वो ई डॉट डी एस होता है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एप्सिलॉन क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट। ये हमने छोटी छोटी बातें लास्ट क्लास जो बहुत सालों पहले लगी थी, वंस अपॉन ए टाइम, वो टाइम खत्म हो चुका है और वापस हम लोग वर्तमान में आ चुके हैं बच्चों। अरे बोलो यस या नो? यस। तो ये दो चीजें हम लोग पढ़ चुके थे प्यारे बच्चों। कितनी चीजें? दो चीजें। ये दोनों एक ही है। और ये कौन सा लॉ है मेरे बच्चे? लाल पीले नीले झिंगूर बता दे, ये Gauss's Law है। कौन सा लॉ है? Gauss's Law. इसके कुछ क्वेश्चन से आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, हमने ये वाला क्वेश्चन आपको दिया है। क्वेश्चन को पहले पढ़िए, हिंदी वालों के लिए क्वेश्चन में लिखवा देता हूं। मैं थोड़ा साइड में हो जाऊं ताकि तुम्हें क्वेश्चन दिख सके। मैं यही हूं, मेरा हाथ दिख रहा है ना तुम लोगों को? चलो बहुत बढ़िया सर, हाथ तो दिख रहा है सर, आपका चेहरा नहीं दिख रहा। चलो ठीक है, अब चेहरा दिख रहा है। चलो क्वेश्चन है, a charge Q is place at the corner of a cube. एक आपके पास में गन है, क्यूब का मतलब बच्चा होता है गन। गन के कोने पे एक आवेश रखा गया है कैपिटल क्यू। क्या बोला रे बच्चे? गन के कोने पे एक आवेश रखा गया है कैपिटल क्यू, इस तरीके से। और आपको बताना है कि जो गन की छह फेसेस है, गन की कितनी फेस होती है टोटल? छह ही होती है ना। तो उन छह फेसेस से जो फ्लक्स निकलेगा उस फ्लक्स का मान कितना होगा? क्या बोला? हमारे पास में गन है, उस गन के कोने पे क्या रखा हुआ है? चार्ज रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? चार्ज रखा गया है। और आपको बताना है कि गन की छह फेसेस से कितनी फेसेस से, गन की छह फेसेस से जो फ्लक्स निकलेगा उसका मान क्या होगा। हिंदी में क्वेश्चन लिख दीजिए जल्दी से। एक गन के कोने पर, एक गन के कोने पर कैपिटल क्यू आवेश रखा गया है, कैपिटल क्यू आवेश रखा गया है। गन के छह फ्लक्स से, फेसेस को फ्लक्स भी बोलते हैं हिंदी में, गन के छह फ्लक्स से गुजरने वाले आवेश का मान क्या होगा, ये हमारा सवाल। तो सबसे पहले आप एक गन बनाइए। क्या बनाइए बच्चों? गन। गन बनाने के बाद उसके घन के एक कॉर्नर पे आप एक चार्ज को रखिए। फिर सोचिए मैंने क्या बताया था, तो मैंने बोला था कि कभी भी सिमेट्री वाला क्वेश्चन आए तो आपको जो कंडीशन दे रखी होती है मेरे बच्चा, उस कंडीशन के अनुसार आप वहां पे सबसे पहले चार्ज को रखिए। किसको रखिए बच्चा? सबसे पहले चार्ज को रखिए, और चार्ज को रखने के बाद में वहां पे वापस वही सिमेट्री बनाने का प्रयास करिए। क्या करिए? प्रयास। चलो स्टार्ट कर ले जल्दी से। सबसे पहले गन बनाओ और गन के कॉर्नर पे सबसे पहले आप लोग जो है वो एक कोने पे चार्ज रखो, और उसके बाद देखो कि वहां पे पूरा गन बनाने के लिए मुझे कितने गन और बनाने पड़ेंगे, और जितने गन आते हैं वहां पे उससे वो आंसर क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। ये लास्ट क्लास में भी बताया था कि नहीं बताया था। चलो मैं आपको इसको थोड़ा सॉल्व करके बताता हूं, ध्यान से देखिएगा सवाल को। ये रहा सवाल, डॉट वाला गन आपको नहीं देखना है। सबसे पहले ये ब्लैक वाला जो आपको क्यूब दिख रहा है, इस क्यूब के एक कॉर्नर पे ये जो रेड वाला है वो मैंने चार्ज रखा है क्यू। अब आपको देखना है इस चार्ज को यहां कॉर्नर पे रखा है और यहां पे आप एक और क्यूब बनाओ जिससे ये चार्ज इसके सेंटर पे आ जाए। आई बात समझ में? तो इसको बनाने के लिए क्या करोगे आप, कितने गन और बनाने पड़ेंगे? एक इसके पास बनाना पड़ेगा, एक इसके ऊपर, एक इसके ऊपर, एक इसके नीचे, एक इसके नीचे। तो टोटल यहां पे कितने गन बनेंगे? एट। तो यहां पे जो फ्लक्स है वो आठ सरफेस से पास होगा। अगर आठ सरफेस से पास होगा और ये सेंटर में आ जाए, उस केस में इसका जो फ्लक्स, इसका जो हमारे पास में फ्लक्स आता है वो क्यू बटे एप्सिलॉन not आता है। लेकिन एक कोने के लिए हमारे पास आएगा तो ये कितना आ जाएगा, क्यू बटे एट एप्सिलॉन नॉट। कैसे हुआ देखो बेटा, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास में इस तरीके से गन था, चलो ये रहे ऐसे का रिमोट ये रहे, ठीक है, यहाँ पे था, तो क्या होगा ध्यान से देखना, एक इसके ऊपर गन बनाना पड़ेगा, एक यहाँ बनाना पड़ेगा, यहाँ बनाना पड़ेगा, कितने हो गए, एक दो तीन चार, चार वापस कहाँ बना लेंगे, इसके अपोजिट साइड में बनाने पड़ेगा। तो चार यहाँ पे और चार यहाँ पे, कितने हो गए, आठ। अब ये सेंटर में आ गया, तब इसका आंसर क्या हो जाएगा, Q upon eight epsilon naught. बहुत अच्छा सवाल है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से देख लीजिए, अगर आपको लिखना है तो लिख लीजिए, थोड़ा सा साइड में हो जाते हैं। चलो चलो अगला वाला सवाल दो हज़ार के पेपर में आ रखा है, नीट के पेपर के टू ट्रिपल जीरो का सवाल है। ये सवाल लिखने की जरूरत नहीं है बेटा, ये सवाल जो है वो क्या है मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले A charge capital Q is situated at the corner of a cube. The electrical flux passed through all the six faces of the cube is. क्या ये क्वेश्चन सेम है क्या पिछले वाला? बोलो बच्चों, ये क्वेश्चन सेम है जो पिछला क्वेश्चन हम लोगों ने देखा। अरे देखा कहीं नहीं देखा रे बेटा, बिल्कुल देखा। तो ये वही वाला क्वेश्चन है सबसे पहली चीज, और ये नीट के एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है जिसका आंसर मैंने भी आप लोगों को बताया Q upon eight epsilon naught इसका जो होता है वो आंसर होता है। चलो आगे बढ़ने की ट्राई करते हैं। बहुत अच्छा सवाल है, नीट के पेपर का सवाल है और नीट ने इसे दो हज़ार सात टू ट्रिपल जीरो सेवन में इस क्वेश्चन को पूछा था। तो सबसे पहले क्वेश्चन समझ ले, और मेरे हिंदी वाले भाई जो है वो बड़े ऐसे हो गए हैं तो वो क्वेश्चन को पहले लिख दे। सर लिखवाना तो आपको पड़ेगा। अच्छा बच्चा लिखवाते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, सबसे पहले ध्यान से सुनिए। पहले इंग्लिश वालों को क्वेश्चन समझा दो, है ना। इंग्लिश वाले तो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत टैलेंटेड होते हैं, है ना। हंस रहे हो, अच्छा कितने टैलेंटेड होते हैं मेरे को पता है और आपको पता है, ठीक है। कुछ सीक्रेट जो होते हैं वो हाइड रखने के लिए होते हैं। अच्छा सर आपने हमारा सपोर्ट लिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलो, एक hollow cylindrical, a hollow cylinder has a charge small q coulombs with it. इसके अंदर एक स्मॉल क्यू चार्ज है होलो सिलेंडर के पास। If phi is the electrical flux in units of voltmeter, यहां का बोला गया कि इसकी जो कर्व्ड सरफेस है उस कर्व्ड सरफेस का जो फ्लक्स है वो फाई दे रखा है, क्योंकि सिलेंडर की कितनी हमारे पास में सरफेस होने वाली है तीन। जैसे ये पेन है, इस पेन की कितनी सरफेस आएगी ध्यान से देखना। एक जो आपको दिख रही है वो कौन सी है, कर्व्ड सरफेस, और उसके बाद में यहाँ पे जो सरफेसेस आएगी वो कैसी सरफेस आ जाएगी, सर्कुलर सरफेसेस आ जाएगी। कैसी आ जाएगी, सर्कुलर सरफेस आ जाएगी। यानी कि यहाँ पे तीन सरफेस ए बी और सी। ए और बी सी जो है आपकी, ए और सी जो है वो सर्कुलर सरफेसेस है और बी जो है वो कर्व्ड सरफेसेस है। और आपको यहाँ पे निकालना क्या है, ए सरफेस से आपको कितना फ्लक्स मिलेगा। क्या निकालना है मेरे प्यारे बच्चों, ए सरफेस से, से आपको कितना फ्लक्स मिलेगा, ये क्वेश्चन कह रहा है। हिंदी वाले क्वेश्चन को लिख दीजिए। एक खोखला बेलन, एक खोखला बेलन जिसमें स्मॉल क्यू आवेश उपस्थित है, जिसमें स्मॉल क्यू आवेश उपस्थित है तथा उसकी वक्राकार सतह से तथा उसकी वक्राकार सतह से निकलने वाले फ्लक्स का मान फाई है, निकलने वाले फ्लक्स का मान फाई है, या फाइव वोल्ट पर मीटर भी कह सकते हो। उस वक्राकार सतह का नाम क्या है? बी। तो वक्राकार बी सतह से फ्लक्स जो निकल रहा है वो फाई निकल रहा है। तो आपको बताना है ए सतह से गुजरने वाले फ्लक्स का मान कितना होगा। सवाल कह रहा है कि हमारे पास में एक जो है वो बेलनाकार वायर कह दो या एक बेलनाकार एलिमेंट कह दो। इस एलिमेंट की तीन सरफेस दे रखी है, कितनी दे रखी है? तीन, ए बी और सी। ये दोनों सरफेसेस कैसी है? सर्कुलर। कितनी है? सर्कुलर। और ये जो सरफेस हमको दिख रही है वो सरफेस है सिलेंड्रिकल। कैसी है? सिलेंड्रिकल। तो हम लोगों को जो निकालना है वो इस सिलेंड्रिकल सरफेस ए से कितना फ्लक्स आएगा, ये चीज हम लोगों को फाइंड करनी है। सबसे पहले हम लोग डायग्राम को देखें तो इस तरीके से डायग्राम दे रखा है बच्चा। किस तरीके से डायग्राम दे रखा है गुरुजी? इस तरीके से हम लोगों को डायग्राम दे रखा है। बहुत बढ़िया। और इसके अंदर जो चार्ज उपस्थित है वो कितना है? क्यू। अगर क्यू चार्ज उपस्थित, इलेक्ट्रिकल फील्ड लाइन इस तरीके से निकलने वाली है यहां से, तो सिलेंडर के कारण जो फ्लक्स आएगा वो हमारे पास में आ जाएगा क्यूब अपॉन एप्सिलॉन नॉट। आई बात समझ में? क्योंकि सिलेंड्रिकल में जो नेट चार्ज प्रेजेंट रहेगा वो क्यू रहेगा। हमारा जो सिलेंडर गिवन है उसमें जो फ्लक्स प्रेजेंट हो जाएगा वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। बोलो यहां तक कोई दुख तकलीफ समस्या परेशानी नहीं? बोलो यस या no? Sir no any problems. Okay, अब हम अगर इसका सिलेंडर का फ्लक्स निकालें तो क्या होगा ये? सपोज हम सिलेंड्रिकल की फ्लक्स फाइंड करें तो आप कैसे फाइंड करोगे? तो हम फाइंड करेंगे इसकी कितनी सरफेस है। एक सरफेस है ए, एक सरफेस है सी, एक सरफेस है कर्व्ड जिसका नाम है बी सरफेस, कर्व्ड सरफेस।
और इस कर्व्ड सरफेस का जो फ्लक्स दे रखा है वो दे रखा है फाई। कितना दे रखा है बेटा? फाई। अब ये हमारा जो फाई सिलेंडर है वो कितना है? क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट बराबर। अब देखो ये भी कैसी सरफेस है? सर्कुलर। ये भी कैसी है? सर्कुलर। यहां से अगर फ्लक्स एंटर होता है तो यहां से निकलता है, यानी कि दोनों साइड फ्लक्स का मान क्या रहेगा? बराबर। यानी ए पे हमारे पास में जो फ्लक्स आएगा वो सी पे भी आएगा। यानी कि इन दोनों को मैं बोल दूं flux of A plus flux of A plus flux of B, और flux, flux of B curved surface का कितना गिवन है बेटा? फाइव गिवन है। हम इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा? Two times of phi A बराबर two times of phi A बराबर Q upon epsilon naught minus phi. तो यहां से ए का जो फ्लक्स है वो आ जाएगा क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट माइनस फाई। एक सेकेंड, को वन बाई टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा ना, तो ये आ जाएगा one by two Q upon epsilon naught minus phi. ये आपका जो है वो अंतिम जो है वो उत्तर आ जाएगा, लास्ट जो है वो आंसर आ जाएगा। इस तरीके से इसको सॉल्व किया जाएगा। अच्छा क्वालिटी क्वेश्चन है, अच्छा सवाल है, एक बार देख लो कैसे सॉल्व किया है, फिर आगे हम लोग जो देखते हैं एक बार जल्दी से देखो रे। चलो, तो ये हमारे पास में इस क्वेश्चन का आंसर आया, जो कौन सा आंसर दिख रहा है आप लोगों को? I think option number first लग रहा होगा आपको, है ना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आगे बात समझ में? चलो अब थोड़ा आगे बढ़ते और आगे बात करते, अच्छा सवाल लेते हैं, ये वाला सवाल अच्छा कहे या गुड क्वालिटी क्वेश्चंस कहे, सबसे बेस्ट क्वेश्चन है। देखो इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन को है ना मॉडिफाई किया गया। सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लो, इंग्लिश वाले और हिंदी वाले दोनों, फिर क्वेश्चन को लिख दो। बेटा यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट या क्यू है शायद, है ना, हंड्रेड क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, हंड्रेड क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, टेन क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट। अब देखो ध्यान से सुनना, समझ, क्वेश्चन तुमसे क्या कह रहा है।
क्वेश्चन कह रहा है कि the charge per centimetre length of the wire, एक वायर है और उसके प्रत्येक सेंटीमीटर पे जो चार्ज है वो कैपिटल क्यू है पर सेंटीमीटर, यानी कि अगर मान लो ये 200 सेंटीमीटर का है तो इसके प्रत्येक सेंटीमीटर पे Q Q Q Q Q Q Q Q charge present है। उसी तरीके से हमारे पास में 1 मीटर वायर है, यानी कि हमारे पास में जो है वो 100 सेंटीमीटर वायर है और उसके पर लेंथ पे चार्ज कैपिटल क्यू दे रखा है। आपको टोटल इलेक्ट्रिकल फ्लक्स निकालना है, सिलेंड्रिकल सरफेस से निकलने वाला है, इस सिलेंड्रिकल सरफेस से कितना फ्लक्स जो है वो निकलने वाला है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन को लिख दीजिए जल्दी से। किसी तार के प्रति एकांक सेंटीमीटर लंबाई पर, प्रति एकांक लंबाई पर कैपिटल क्यू आवेश उपस्थित है, कैपिटल क्यू कूलाम आवेश उपस्थित है, तो बेलनाकार सतह से, बेलनाकार सतह से कितना फ्लक्स गुजरेगा, बेलनाकार सतह से कितना फ्लक्स गुजरेगा, ये आपको निकालना है। देखिए बेटा, ये एक वायर है जिसकी लेंथ हमको 100 सेंटीमीटर दी रखी है, तो इतना फ्लक्स एंटर होगा, यहाँ से फ्लक्स निकलेगा हमको देखो, यानी कि इस भाग के बारे में अपने को पता करना है। तो सबसे पहले पता करेंगे क्यू कितना है इस भाग का। तो हम लोगों को पता है कि इसकी पर सेंटीमीटर पे चार्ज कितना है क्यू, इसकी लेंथ कितनी है 100, यानी 1 पे कितना है 100, तो 100 सेंटीमीटर पे कितना होगा रे 100 क्यू। और फ्लक्स क्या होता है फाइव, वो कितना होगा 100 क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट। आसान सवाल था लेकिन क्वालिटी अच्छी थी, क्वेश्चन के बारे में अच्छी बात कही गई थी और अच्छा क्वेश्चन था, ध्यान रखना। लिख दो जल्दी से। अब देखो ध्यान से सुनना समझना। अब कुछ कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या कंसेप्ट जो है वो और आपको बताने वाला। देखिए ये काफी अच्छा कंसेप्ट है, ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। एक नोट लिखा है, ये क्या कहना चाहता है ध्यान से सुनना, मैं आपको सीधा सीधा समझाता हूं। जब हम फ्लक्स लेंगे तो इन दोनों चार्जेस का लेंगे, क्योंकि इस एलिमेंट के अंदर जितने चार्जेस आ रहे हैं उनका लेंगे, और जब हम इलेक्ट्रिकल फील्ड की बात करेंगे तो वो तीनों चार्ज का आएगा। बस ये कहानी लिखी हुई है। क्या बोला गया, जब हम फ्लक्स निकालेंगे तो कौन से चार्ज आएंगे, Q1 और Q2। और जब हमारे पास में हम लोग जब इलेक्ट्रिकल फील्ड लेंगे तब तीनों चार्ज लेने पड़ेंगे, ये कहना चाहता है। Gauss's Law के हिसाब से Q phi close surface का कितना होता है Q, इंटरनल अपॉन एप्सिलॉन not, तो ये आता है ई डॉट डी ए बराबर Q internal upon epsilon naught. तो ये क्यू जो है वो ओनली फॉर कौन से चार्ज के कारण आएगा, तो ये जो है वो Q1 और Q2 के कारण आएगा। लेकिन जब हम इलेक्ट्रिकल फील्ड निकालेंगे, क्या निकालेंगे, फील्ड, तो वो सरफेस के आसपास में जितने भी चार्ज है उसके कारण आएगा। तो ये किन किन के कारण आ जाएगा, Q1, Q2 और Q3। इस बात का ध्यान रखना। तो कभी भी आप एक्सप्रेशन लिखो गाउसियन सरफेस के लिए तो हमेशा ध्यान रखना कि चार्ज पहले कितने परसेंट थे। ये तो हम लोग गाउसियन सरफेस बनाते हैं इलेक्ट्रिकल फील्ड के लिए, तो ये गाउसियन सरफेस हमें काल्पनिक बनाते हैं। तो पहले यहाँ पे चार्ज थे कितने, तीनों के तीनों, तो इलेक्ट्रिकल फील्ड तीनों की आती है, और जिस सिमेट्री एलिमेंट की बात होती है वहां पे जितना चार्ज होता है वो आता है। ये बात कह रहे हैं, आई बात समझ में? यानी कभी भी आप लोग फ्लक्स निकाल रहे हो और वहां पे आपके पास में एक एलिमेंट है, सिमेट्रिकल एलिमेंट है, तो सबसे पहला काम अगर आपको इलेक्ट्रिकल फील्ड के लिए करना है तो टोटल चार्ज वहां पे कितने हैं, चाहे अंदर हो चाहे बाहर हो। और उसके बाद में आपको फ्लक्स के लिए चार्ज देखना है तो आपको वहां पे उस सरफेस के अंदर, उस गाउसियन सरफेस के अंदर कितने चार्ज प्रेजेंट है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब थोड़ी सी बातें और करते हैं और समझते हैं। अब आप गाउसियन सरफेस बनाना चाहते हो, क्योंकि मैंने आपको बोला भी था कि हो सकता है कि आपको सतह ना दे रखी हो, गाउसीय सतह ना दे रखी हो, और जब आपको गाउसीय सतह नहीं दे रखी हो तो आपको वहां पर एक काल्पनिक गाउसीय सतह बनानी पड़ती है। क्या बनानी पड़ती है बच्चों? एक काल्पनिक गाउसीय सतह बनानी पड़ती है। तो सबसे पहले ये बोला गया है कि गाउसियन सरफेस जो होती है वो एक क्लोज सरफेस होती है, एक बंद सतह होती है। तो हमको हमेशा क्या बनानी है? एक बंद गाउसीय सरफेस बनानी है, यानी एक बंद सतह बनानी है मेरे बच्चों, ये बात हमने बोली। अब ये जो होता है वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के अलोंग सिमेट्रिकल होती है। गाउसियन सरफेस जो होती है वो वहां पे जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है उसके कैसी होनी चाहिए, सिमेट्रिकल। कुछ जो है वो गाउसियन सरफेस है, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पहले से बना दी। अगर हमारे पास में पॉइंट चार्ज आ जावे, कैसा आ जावे बच्चों, पॉइंट चार्ज। पॉइंट चार्ज को कहते हैं बिंदु आवेश। अगर वहां पर बिंदु आवेश उपस्थित है तो उस बिंदु आवेश के कारण हमारे पास में जो गाउसीय सतह आएगी वो आएगी गोलीयकार, गोलाकार या स्फेरिकल कह दो आप लोग, या गोलीय कह दो तो भी चलेगा, गोलाकार कह दो या गोलीय कह दो, चलो गोलीय कह देते हैं।
तो ये एक पॉइंट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो ये बात की हमने पॉइंट चार्ज के लिए। अगर हमारे पास में एक लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आ जाए, जिसे कहा जाता है रेखीय आवेश वितरण, तो उसके लिए हमारे पास में जो गाउसियन सरफेस आएगी वो आएगी बेलनाकार, अर्थात सिलेंड्रिकल आएगी। और इसी तरीके से हमारे पास में एक प्लेन सीट हो जाए, पेपर की तरह एक सीट हो जाए, तब हमारे पास में गाउसियन सरफेस आती है एक हॉरिजॉन्टल सिलेंडर, अर्थात क्षैतिज बेलनाकार। आपको क्षैतिज में एक बेलनाकार सरफेसेस बनानी है, ये ध्यान रखना है। यानी कि तीन तरह की गाउसियन सरफेस आपको ध्यान में रखनी, जो हमारे सिलेबस का भी एक पार्ट है। अगर हमारे पास में पॉइंट चार्ज आ जावे उस केस में गोलीय रहेगी, और अगर हमारे पास में जो है वो एक लीनियर चार्ज डेंसिटी आ जावे, अर्थात एक रेखीय आवेश वितरण आ जावे, उस समय आपके पास में जो गाउसियन सरफेस रहेगी वो सिलेंड्रिकल रहेगी। और यदि हमारे पास में प्लेन सीट आ जावे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में, तब हमको एक क्षैतिज बेलन बनाना है। तो ये पॉइंट चार्ज था, एक रेखीय आवेश वितरण था और एक सीट के अंदर जो है वो आवेश वितरण था। ये तीन प्रकार की चीजें मैंने आप लोगों को बताई। उसके बाद में देखो और भी चीजें, जरूरी नहीं है कि गाउसियन लॉ जो होता है हमेशा सिमेट्रिकल सरफेस के लिए लगता है, ये अन ये नॉन सिमेट्रिकल सरफेस के लिए भी लग सकता है, लेकिन ये कभी भी यूजफुल नहीं होता। हिंदी वाले लिख दीजिए कि गाउस का नियम जो है वो असममित सतहों के लिए भी लग सकता है, लेकिन ये काम का नहीं है, ये लिखा हुआ है, ठीक है। The inclination between E and A should remain same throughout the surfaces. ये जो है हमेशा कैसी भी सरफेस हो, सारे सरफेसेस पे जो मान क्या देते, बराबर देते, उनकी वैल्यू भी फिक्स होती है। जैसे कि मानिए कि इसका इलेक्ट्रिकल फील्ड इधर जा रहा है और एरिया वेक्टर इधर जा रहा है, तो दोनों में एंगल कितना आ गया, जीरो। तब आप ये कहां पर भी ले लीजिए, यहाँ पे लीजिए, यहाँ पे लीजिए, चाहे यहाँ पे लीजिए। इसी तरीके से इसमें भी देखिए सेम चीज है, अगर आप यहाँ पे भी एरिया वेक्टर जा रहे हो और यहाँ पे भी इलेक्ट्रिकल फील्ड जा रहा है, दोनों में एंगल जीरो। अगर एरिया वेक्टर ऐसे जा रहा है नीचे की तरफ, इलेक्ट्रिकल फील्ड ऐसे जा रहा है, तो एंगल कितना आ गया, नब्बे। उस केस में फ्लक्स जो है वो वहां पे आ जाएगा। तो कौन सी भी सरफेस लो, एंगल आपको पता होना चाहिए और एरिया वेक्टर तथा इलेक्ट्रिकल फील्ड आपको पता होनी चाहिए, उनके बीच में एंगल आप आसानी से निकाल सकते हो। चलो लास्ट पॉइंट है, Gaussian surface should not pass through any point charge, it can pass through charge distribution. हमेशा बोला था गाउसियन सरफेस जो है वो हमेशा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के अलोंग होती है। ई जो होता है वो हमेशा उस पॉइंट की लोकेशन को डिफाइन कभी नहीं करता। Electrical field at the location of point charge can not be defined, यानी इलेक्ट्रिकल फील्ड जो है वो चार्ज की लोकेशन को कभी डिफाइंड नहीं कर पाती है। इतनी चीजें जो आज हम लोगों ने पढ़ी, बाकी की बातें जो है वो हम लोग कल करेंगे। कल हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। कल मैं ट्राई करूंगा कि थोड़े क्वेश्चंस की एक अलग से class बना के इसकी अलग से थ्योरी समझा के इसको फिनिश कर दूं, ठीक है। देखिए बच्चों, जीवन में बहुत सारी बातें होती, बहुत सारी चीज़ें होती। देखिए अभी मैं class रिकॉर्ड कर रहा था, उसी समय भी एक छोटी सी प्रॉब्लम आ गई थी। आपको पता चल गया होगा कहाँ पे प्रॉब्लम आई, आप देखना class को दो भाग में रिकॉर्ड करके मैंने अटैच किया है, ठीक है। चलो बच्चों, मस्त रहिए, खुश रहिए। कैसा लगा सेशन काफ़ी दिनों बाद, ठीक है। हो सकता है थोड़ा सा आपके माइंड से निकल गया होगी सर की क्लासें काफ़ी दिनों से नहीं आ रही, तो आज से आना शुरू हो गई है, ठीक है बच्चों। धन्यवाद, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। राधे राधे बच्चों।
Audio Jungle.